ओके, सो यूजुअल से हटके एक ये एक song है जिसका नाम है Smile, है ना, और इसे फेमसली ये भी बोला जाता है Charlie Chaplin का song, है ना। Charlie Chaplin song से ये के नाम से ये फेमस है। Music by Charlie Chaplin and lyrics by John Turner and Geoffrey Parsons. Start करते हैं। दो स्टैंजा है। Smile though your heart is aching, smile even though it's breaking, when there are clouds in the sky you will get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you will see the sun come shining through for you. So ये रहा हमारा पहला स्टैंजा। मतलब कि अगर बात करें तो कि देखिए, जिस जिन लोगों के लिए है, है ना, ये किसी भी पर्सन के लिए जो इस वर्ल्ड में रह रहा है, रह रहे हैं, because obvious सी बात है उतना फेयर है नहीं, है ना, और सबके लाइफ में बुरा टाइम आता है, सब सबके टाइम सबके लाइफ में you know ख़राब टाइम आता है ना, जब हमको लगता है कि आ, सब कुछ बहुत डाउन जा रहा है ना, स्टॉक्स नीचे गिर रहे हैं बेसिकली आपके, है ना, और सबको एक अपलिफ्टिंग कुछ चाहिए होता है ना। बहुत लोग हार मान जाते हैं, बहुत लोग सुसाइड कर लेते हैं। हम आए दिन जो स्टूडेंट्स हैं उनको देखते हैं कि नो सत्रह अठारह साल की उम्र में they are committing suicide, है ना। सो ये पोएम उन सभी लोगों के लिए जो इस वर्ल्ड में रह रहे हैं ना, जो डाउन फील करते हैं, है ना। इवन आप अगर डाउन फील नहीं करते, आप नो नो मैटर आप कौन हो, कभी ना कभी आपको बुरा टाइम आपका होगा, है ना। आ, ये ये लाइफ लाइफ ऐसा ही है ना, थोड़ा कभी कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, ना। सो, कहते हैं Smile, लाइक आप हंसते रहिए, नो मैटर क्या हो जाए आप हंसना बंद मत कीजिए ना। वो जो पॉजिटिव एटीट्यूड है अपने आप को वो खुश रखिए आप, है ना। Smile though your heart is aching. So even तब जब आपका हार्ट एक कर रहा है, आपको दर्द हो रहा है ना, मे बी आप ब्रेकअप से जा रहे हैं, मे बी आपका लाइफ में कुछ नहीं कर रहा, मे बी आपके पास कोई इंपॉर्टेंट पर्सन नहीं है, no matter what happens keep smiling, है ना। Smile even though it's breaking, है ना। और Smile कीजिए जब आपका वर्ल्ड पूरा टूट रहा है, आपका हार्ट टूट रहा है, होप नहीं बच रहा, उसके बाद भी just like you know tunnel में थोड़ा दूर देखिए, चलते रहेंगे तो आपको सूरज दिख ही जाएगा, है ना। So smile even though it's breaking, when there are clouds in the sky you will get by, है ना। जब आसमान में क्लाउड्स, जब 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 कोई भी कोई भी अगर you know मुश्किल वक्त आता है, है ना, तो आप जा सकते हैं। ऐसा नहीं है आपको निहिलिज्म में नहीं जाना है, आपको ये नहीं सोचना है कि क्या ही पॉइंट रह गया है, नो, because often जो है जो ट्रबल्स होते हैं वो बहुत ही मोमेंट्री होते हैं। अभी जो आपका बुरा वक्त है नो, आपने अपने लाइफ में छोटे एज में कफ कई कई बार आपको ऐसा लगा होगा कि ओके इतना बड़ा मुश्किल है, मैं ऐसे निकल नहीं पाऊँगा, मैं ऐसे जा नहीं पाऊँगा, बट आप निकल गए ना, है ना। इस मोमेंट पे आपको वो वाला जो पेन है वो थोड़ी ना हो रहा है जो आपको पहले हुआ था। आज से पाँच साल पहले जिस प्रॉब्लम के लिए आप रो रहे थे, आप कष्ट में थे, है ना, वो बीत चुका है, उसको आपने सर्वाइव कर लिया है। तो आज जो है या कल जो आएगा वो भी टल जाएगा, है ना।
If you smile through your fear and sorrow, कि आप डरे हुए हैं, आपने, अपने, अपने, आपको कोई चीज़ डरावना लग रहा है ना, डर से, सॉरो से ना, दुख से आप फेल हो गए किसी एग्ज़ाम में, है ना, आप क्लियर नहीं कर पाए, कोई बात नहीं, ठीक है, लाइफ बहुत बड़ा है, है ना। एक एग्ज़ाम आपको डिफाइन नहीं करता है ना, एक रिलेशनशिप आपको डिफाइन नहीं करता है ना। So if you smile through your fear and sorrow, है ना, you will get smile and maybe tomorrow, है ना। आप हँसते रहिए, पॉजिटिव रहिए, और कल दोबारा आएगा, कल आपका स्टॉक थोड़ा सा दोबारा दोबारा ऊपर जाएगा ना। कब तक ही नीचे जाता रहेगा, ऐसा तो हो नहीं सकता कि आपका हमेशा नीचे जाता रहे। एक पॉइंट पे नॉर्मल से बेटर होगा, है ना, न्यू नॉर्मल से बेटर होगा, है ना। सेल या it will happen. You will see that sun come shining through for you. और आप देखेंगे कि आपके भी अच्छे दिन आएंगे ना, जो सन है मतलब आपके जो अच्छे दिन हैं वो दोबारा लौटेंगे, वो दोबारा फिरेंगे। आप बस मेहनत करते रहिए, है ना, अपने पैशन को फॉलो कीजिए और ट्राई करते रहिए, है ना, हंसते रहिए, पॉजिटिव रहिए। सेकेंड स्टैंजा है light up your face with gladness, है ना, जो अपना अपने मुंह पे हमेशा एक ग्लैडनेस रखिए कि you are you are glad, you are glad कि जो भी आपको मिल रहा है, जो भी फैसिलिटीज़ आपको मिल रही है, जो भी you know sun shine कर रहा है, इतना इनफ है, आप, आप you know सांस ले पा रहे हैं। इमेजिन अ वर्ल्ड जहाँ पे you know apocalyptic world है, you know dystopian world है, जहाँ पे एयर भी नसीब नहीं है या उसके लिए भी लड़ना पड़ता है, आप, आपको फ्री का पानी मिल रहा है ना, जो भी आपके पास फैसिलिटीज़ है आप उसके लिए खुश रहिए, ग्लैड रहिए। Hide every trace of sadness, और जो भी आपको आपके अंदर थोड़ा सा भी जो सैड फीचर है, जो भी आपको सैड करता है, उसको हाइड कर दीजिए। बोलिए कि ठीक है, ठीक है, it's okay, है ना। आपने वो रीजंस देखिए जो आपको खुश रखते हैं, जो आपको ग्लैड फील कराते हैं, उस पर उतना फोकस मत कीजिए, you know. देखिए जिस चीज़ के ऊपर आप बार बार फोकस करेंगे, जिसका आप रेपिटेशन डालेंगे, जो आप बार बार करेंगे, आप उसी से मोटिवेटेड होंगे, आप उसी के अराउंड घूमेंगे, है ना। तो अगर आप हंसते रहे तो आप हंसी सेंटर्ड बनेंगे, है ना। वही अगर आप हमेशा दुख फील करते रहे, you know, दुखी चीज़ों के आसपास ही रहे, फिर तो आप उसी तरफ जाएंगे ना। तो ये दो रोड है, आपको केयरफुली चूज़ करना है कि वो नहीं नहीं मुझे हंसना है, नो मैटर what happens, है ना। Although a tear may be ever so near, और हो सकता है कि आपके बस वो जो, वो जो आंसू है, वो जो धक्का है, वो जो दुख है, वो बिल्कुल कॉर्नर पे हो, निकल ही रहा है, है ना। That's the time you must keep on trying. और वही वो समय है, वही वो समय है जब गिव अप करने का मन करता है, जब हार मानने का मन करता है, जब you know like मर जाने का मन करता है, तभी आपको नहीं करना है वो, है ना। तभी आपको होप रखना है, तभी आपको Smile पुट ऑन करना है, दुनिया के लिए नहीं, लोगों के लिए नहीं, जस्ट अपने लिए, ताकि आपके अपनी बॉडी के सेल्स को पता चले कि ओके ओके नहीं नहीं, ऑल is not and, है ना। हम कहते हैं ना, जब, जब आप बहुत ही नर्वस हो, है ना, तो आप च्युइंगम चबाओ। हम क्यों कहते हैं? Because chewing gum चबाने से बॉडी को, हम खा रहे हैं ना, इन अ वे हम चबा रहे हैं, और बॉडी को ये पता है कि हम तभी चबा सकते हैं जब हम लाइक खतरे में ना हो, है ना। अगर आप खतरे में हो तो आप थोड़ी ना चबाएंगे, आप कंफर्टेबल प्लेस में आने के बाद चबाएंगे, तब तब कुछ खाएंगे। आप रश में, हरी में थोड़ी ना खाते हैं। सो बॉडी को वो उस गम के चबाने से ये सिग्नल मिलता है कि okay okay all is well, all is well, है ना। सो वही आप यहाँ पे किया जा रहा है।
Although a tear may be ever so near, that's a time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying, है ना? और आप अगर रो भी रहे हैं इस पॉइंट पे ना, आप सोचिए क्या ही हो जाएगा उससे, क्या ही मिल जाएगा आपको। वो तो आपको और कंडीशन कर रहा है कि आपको और दुख फील हो, क्या ही, क्या ही उसका लाइक अंत है। आप रो के क्या ही नया पा जाएंगे, जो हो चुका वो हो चुका, जो नहीं आया वो नहीं आया अब तक, है ना। दोनों ही केस में कुछ नया नहीं हो जाएगा, है ना। सो क्या ही यूज़ रह गया है रोने में, तो आप हंसिए, you know, you will find that life is still worthwhile. और आपको पता चलेगा, आप अगर यू नो सर्वाइव करते रहे तो आपको एंड में पता चलेगा कि जो लाइफ है वो उतना बुरा भी नहीं है, इट्स, इट्स वर्थ वाइल, है ना। आपको अच्छी चीज़ें मिल ही जाती है, आपको अच्छे लोग मिल ही जाते हैं, आपको अच्छी कंपनी मिल ही जाती है ना, लाइफ बेटर हो ही जाता है if you, if you just smile. अगर आप सिर्फ Smile करते रहिए। आप इस जगह Smile को ना वर्किंग हार्ड से भी <laughs> रिप्लेस कर सकते हैं, बट इट्स हार्ड है ना, जब सब कुछ इतना लाइक डैश हो और तब लाइक यू नो फोकस रख पाना, हार्ड वर्क कर पाना, तो लाइक ठीक है। तो ये रहा पोएम। पोएम को Charlie Chaplin song कहते हैं। और या थैंक यू फॉर वॉचिंग।